नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel important MCQ by SANDEEP में। दोस्तों, deled 4th सेमेस्टर गणित की तैयारी हम लोग प्रारंभ कर चुके हैं और उसके अंतर्गत जो इसका पहला टॉपिक है वह है करणी, karnigat rashi, करणी चिन्ह तथा करणी का घातांक। तो यहाँ पर आप जो टॉपिक का नाम सुन रहे हैं करणी, हो सकता है आपने पहले ना सुना हो। करणी नाम से लग रहा है कि बहुत ही हार्ड टॉपिक होगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है, बहुत ही आसान सा टॉपिक है। वर्गमूल घनमूल से रिलेटेड टॉपिक है ये। इसमें कुछ चीज़ें जो हैं वो बेसिक हैं और कुछ इसके नियम हैं, वो सब हम इस वीडियो में आज कवर करेंगे। और इससे संबंधित जो प्रश्न बनते हैं या फिर जो पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं इससे संबंधित प्रश्न, उनको भी हम लोग यहाँ पर हल करने वाले हैं। तो सबसे पहले इसके कुछ बेसिक रूल्स हैं वो समझ लेते हैं, और करणी, karnigat rashi, इन सब चीज़ों कहते किसको हैं वो भी हम यहाँ पर समझ लेते हैं अच्छे से, ताकि कोई भी बात ऐसी ना रह जाए जो हमें मालूम ना हो। तो सबसे पहले आप करणी जो संख्याएं होती हैं वो उसका मतलब समझ लीजिए। करणी संख्या कौन सी होती हैं? जिनका वर्गमूल, घनमूल या फिर हम कहते हैं चतुर्थ मूल। आपको मालूम है कि जैसे हम किसी चीज़ का वर्गमूल लिखते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, ये रूट लगाते हैं, रूट के बाहर दो लिख देते हैं। या फिर अगर हम केवल रूट लगा के छोड़ दें, जैसे हम ये लिख दें, तो इसका मतलब क्या है कि ये वर्गमूल की बात की जा रही है। लेकिन अगर इसी जगह हम क्या कर दें, तीन लगा दें, और जो रूट है रूट के बाहर अगर हम तीन लगा दें तो इसका ये मतलब होता है कि ये घनमूल की बात की जा रही है। क्लियर? अगर इसी जगह अगर हम चार लगा दें, चार रूट के बाहर अगर चार लगा दें तो इसका ये मतलब है कि ये चतुर्थ मूल की बात की जा रही है। अब यहाँ पर करणी का मतलब क्या है? करणी का मतलब ये है कि जब इसको हम सॉल्व करेंगे, रूट फोर को जब हम सॉल्व करेंगे तो आएगा दो, यानी किसी संख्या जिसका वर्गमूल, घनमूल, चतुर्थ मूल प्राकृतिक संख्याएं ना हो और परिमेय संख्याएं ना हो, वो करणी संख्याएं कहलाती हैं। इसको एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझाते हैं। जैसे मान लीजिए आपने लिख दिया यहाँ पर अंडर रूट सोलह। अंडर रूट सोलह, इसका क्या मतलब है कि सोलह का हमें वर्गमूल निकालना है, क्योंकि जब रूट के बाहर कुछ भी नहीं लिखा हुआ है तो इसका ये मतलब है कि रूट के बाहर दो लिखा हुआ है, ठीक है। और दो लिखा हुआ होता है तो इसका मतलब वर्गमूल निकालना होता है। तो जब सोलह का हम वर्गमूल निकालेंगे तो ये कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। क्लियर हो गई बात? तो ये क्या हो गई, ये देखिए ये पूर्ण संख्या हो गई। जब पूर्ण संख्या हो जाती है, जो पूर्ण संख्या हो गई वो आपकी करणी संख्या नहीं होती। क्लियर हो गई बात? ये चीज़ तो आप समझ गए। अब जैसे इसी का एग्जाम्पल और ले लेते हैं, जैसे सत्ताईस लिखा है, रूट के बाहर थ्री, तो इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि 27 का हम लोग घनमूल निकाल रहे हैं। अब 27 का घनमूल निकालेंगे तो इसका पूरा पूरा आ जाएगा तीन, ठीक है। 27 का जब हम घनमूल निकालें तो पूरा पूरा तीन आ जा रहा है, तो इसका मतलब है कि ये करणी संख्या नहीं। लेकिन अगर इसी जगह हम कह दें कि चलो बेटे तुम दो का निकाल दो, दो का स्क्वायर रूट निकाल दो, यानी दो का वर्गमूल निकाल दो, तो आप नहीं निकाल पाएंगे, क्योंकि इसकी जो वर्गमूल निकलेगी वो पूर्ण संख्या नहीं होगी, ठीक है। वो कैसी होगी? वो पूर्ण संख्या नहीं होगी, इसीलिए ये करणी संख्याएं हो जाएगी। जब भी किसी का घनमूल, वर्गमूल, चतुर्थमूल निकाला जाएगा और वो पूर्ण संख्या नहीं होगी या फिर परिमेय संख्या नहीं होगी, तो ऐसी संख्याएं करणी संख्याएं कहलाएंगी। जैसे रूट थ्री और पाँच का अगर हम घनमूल कह दें तो ये सब क्या है? ये सब करणी संख्याएं हैं। तो ये चीज़ आप समझ गए, करणी संख्या समझ गए। अब अगर हम बात कर लें इसी से रिलेटेड, इसी का टॉपिक है कि घातीय संकेतन के रूप में कैसे लिखा जाता है। मान लेते हैं अगर हम चौंसठ का रूट लिखकर छोड़ दें और इसको बोल दें इसको घातीय संकेतन के रूप में लिखो। कैसे लिखो? घातीय संकेतन के रूप में लिखो। सीधा सीधा एक नंबर में क्वेश्चन आता है कि घातीय संकेतन के रूप में लिखो। मान लो चौंसठ का अंडर रूट लिखा हुआ है और बोल दें कि इसका घातीय संकेतन लिखो। देखो जब रूट के बाहर कुछ नहीं लिखा होता है तो मैंने कई बार आपको बताया इसका मतलब दो है रूट पर, यहाँ पर इनबिल्ट है दो, ये दो लिखा हुआ है, ठीक है। अगर रूट के बाहर कुछ नहीं लिखा है इसका मतलब दो लिखा हुआ है। तो इसका क्या मतलब है कि इसको जब घातीय संकेतन के रूप में लिखेंगे तो हम इसको लिखेंगे चौंसठ की पावर एक बटे दो। क्लियर हो गई बात ये। अगर अंडर रूट सिक्सटी फोर लिखा हुआ है तो इसका मतलब है कि सिक्सटी फोर की पावर वन बाय टू हम लिख सकते हैं। देखो ये सब चीज़ें ध्यान से देखते चलिए क्योंकि यही अभी आगे के नियमों में भी काम आने वाली है। तो अब जैसे मान लेते हैं हम सत्ताईस को ही लिख लेते हैं, सत्ताईस का घनमूल इस तन के रूप में कैसे लिखेंगे? सत्ताईस की पावर एक बटे तीन। ये आपका हो गया घातीय संकेतन के रूप में। दोनों चीजें क्लियर हो गई होगी। अब कभी अगर आ जाए कि पचास का रूट के बाहर पांच दिया हुआ है तो इसको भी आप आसानी से पचास एक बटे पाँच, ये चीज आपके क्लियर हो गई होगी कि घातीय संकेतन के रूप में कैसे लिखते हैं। ये संकेतन तो आप समझ गए। अब अगर कभी कहते हैं कि घनमूल संकेतन में लिखो या फिर कहते हैं वर्गमूल संकेतन में लिखो, तो उसको कैसे लिखेंगे। मान लीजिए ये आपके पास कोई नंबर दे रखा है, अब इसको बोलते हैं कि घनमूल संकेतन में लिखो। देखो यहाँ पर नीचे तीन है, इसीलिए इसको केवल हम घनमूल संकेतन के रूप में ही लिख सकते हैं। अगर नीचे दो होता तो हम उसको वर्गमूल संकेतन के रूप में लिख सकते हैं, क्योंकि जब रूट के बाहर दो लगा होता है तो वो वर्गमूल बोला जाता है, जब रूट के बाहर तीन लगा होता है तो उसे घनमूल बोला जाता है। तो इसी तरह इसको जब हम घनमूल संकेतन के रूप में लिखेंगे, इसको लिखेंगे 125 रूट के अंदर और तीन यहाँ पर बाहर हो जाएगा, मतलब एकदम उसी का उल्टा है। अगर घनमूल संकेतन के रूप में लिखेंगे तो इस तरह लिखेंगे, और अगर घातीय संकेतन के रूप में लिखेंगे तो इस तरह लिखेंगे। तो दोनों चीज़ें आपको एक तरीके से क्लियर हो गई होगी। देखो करणी में कुछ विशेष नहीं है, बस यही है, इधर से उधर, उधर से इधर। अब इसके बारे में कुछ चीज़ें आप देख लीजिए कैसे यहाँ पर हम इसको सॉल्व करते हैं। इसके कुछ नियम हैं, नियम समझ लेते हैं। जैसे हम यहाँ पर इसका पहला नियम ले लेते हैं। इसका जो पहला नियम है, मान लेते हैं कोई नंबर है ए, उसकी पावर है m, दूसरा ए और उसकी पावर n, यानी नंबर सेम है ए ए और पावर अलग अलग है, बीच में मल्टीप्लिकेशन का साइन लगा हुआ है। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करते हैं, ए की पावर m प्लस एन ये कर लेते हैं। यानी जब नंबर सेम है और पावर डिफरेंट है, बीच में गुणे का निशान लगा हुआ है, तो ये जो पावर होती है वो आपस में जुड़ जाती हैं। इसका एग्जाम्पल मैं आपको करके दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए दो है, दो की पावर दो है गुणे दो की पावर तीन है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखो नंबर सेम है दोनों में और इनकी पावर डिफरेंट है, इसकी दो है इसकी तीन, तो दो और तीन क्या हो जाएंगी, जुड़ जाएंगी, दो प्लस तीन तो दो की पावर पाँच हो जाएगी। अब दो की पावर पाँच कितना होता है वो आप आसानी से कर सकते हैं, दो को पाँच बार गुणा कर दो, यही होता है इसका मतलब जितनी पावर होती है उस संख्या का उतने ही बार गुणा कर दिया जाता है। तो ये जाएगा दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस, तो ये आपका इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गई बात। अब देखो आगे दूसरा जो इसका नियम है, जो इसका घातांक का जो दूसरा नियम है वो आपके सामने है कि मान लीजिए a की पावर m डिवाइड a की पावर n। देखो यहाँ पर नंबर सेम है, पावर डिफरेंट है, लेकिन यहाँ पर गुणे की बजाय लगा हुआ है भाग का निशान। तो जब भाग का निशान लगा होगा, देखो जब यहाँ था गुणे का निशान तो ये दोनों जुड़ रहे थे। अब आप खुद अंदाजा लगा लीजिए यहाँ पर ये भाग दिया जा रहा है तो इसकी पावर क्या होंगी, इसकी पावर घट जाएंगी। A की पावर m माइनस एन, जो पावर होंगी वो आपस में घट जाएंगी अगर बीच में डिवाइड का साइन लगा हुआ है। अब इसको एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। जैसे मान लो तीन की पावर छः है डिवाइड लगा हुआ है, तीन की पावर तीन है, ठीक। देखो पावर डिफरेंट है दोनों में, नंबर नीचे वाला सेम है। तो यहाँ पर इसको कैसे सॉल्व करेंगे, तीन की पावर छः माइनस तीन, तो तीन की पावर छः माइनस तीन, छः माइनस तीन कितना होता है, तीन होता है। तो तीन की पावर तीन क्या होगा, तीन गुणे तीन गुणे तीन, तीन तीन नौ तीन सत्ताईस, इसका उत्तर आ जाएगा। तो इस तरह आपको क्वेश्चन करने को आएंगे, ठीक है। सीधा सीधा इसी तरह क्वेश्चन हो सकते हैं, या फिर ऐसा हो सकता है कि इस तरह की चीज़ें किसी क्वेश्चन में यूज़ की जाएं। अब इसका जो तीसरा नियम है वो समझ लो। मान लो ए की पावर एम है और उसी की पावर एन है, यानी पावर के ऊपर पावर लग रही है, तो जब पावर के ऊपर पावर लगती है तो वो दोनों पावर आपस में मल्टीप्लाई हो जाती हैं। तो ये क्या, ए की power m into n, clear हो गई बात। तो यहाँ पर मान लो अगर इसको एग्जाम्पल के रूप में देखना है कैसे देखेंगे, मान लो टू है, टू की पावर थ्री लगा दिया, अब उसके ऊपर भी पावर लगी है चार, तो क्या हो जाएगा, तीन और चार का आपस में गुणा हो जाएगा, तीन चौको बारह हो जाएगा, दो की पावर बारह। और जो भी आता हो आप नीचे कमेंट करके बताइए कि दो की पावर बारह का क्या उत्तर आएगा, नीचे बता दीजिए कमेंट करके, ठीक है। चलो अब इसका जो चौथा नियम है वो समझ लेते हैं। इसका चौथा नियम क्या है, चौथा नियम इसका ये है कि मान लो कोई दो नंबर दे रखे हैं, मान लेते हैं ए और बी, ये दे रखे हैं, ठीक, ए और बी दे रखे हैं और इनकी कोई पावर है, ठीक, मान लो एन पावर है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इन दोनों को हम अलग अलग कर सकते हैं, ए की पावर एन इंटू बी की पावर एन, ये हम कर सकते हैं। अगर एग्जाम्पल के रूप में समझे तो मान लो चार इंटू पाँच लिख लेते हैं और इनकी पावर दो है। अगर मान लो हम चार इंटू पाँच को गुणा करके इसकी पावर नहीं निकाल पा रहे हैं, मान चलो कि चार पाँच तो छोटे नंबर, मान लो बड़े नंबर होते, सोलह होता, एक होता अट्ठारह, और उनकी पावर इसको सॉल्व करेंगे तो लिख देंगे चार की पावर दो गुणे पाँच की पावर दो। तो अब इसको आसानी से हम कर सकते हैं, चार की पावर दो हो जाएगा सोलह, पाँच की पावर दो हो जाएगा पच्चीस, पच्चीस और सोलह का जब गुणा करेंगे तो चार सौ आ जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा इस तरह, ठीक है। अब पांचवा नियम देख लो, पांचवा नियम क्या होता है। पांचवें नियम में हम लोग क्या करेंगे, पांचवें नियम में मान लो कोई नंबर ले लेते हैं छः बाय सात और उसकी पावर दे देते हैं दो, ठीक, छः बाय सात और इनकी पावर कर दी हमने दो। अब ये देखो पूरे के ऊपर एक ही पावर लगी हुई है, तो हम इसको क्या कर सकते हैं, अलग अलग कर सकते हैं, छः की पावर दो, सात की पावर दो, इस तरह हम यहाँ पर इसको कर सकते हैं। आगे देखो इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है, देखो इसका सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, अगर किसी संख्या की पावर जीरो है तो उसका उत्तर क्या आएगा, एक आएगा, ठीक। मान लो सेवन की पावर जीरो है, अब इसका उत्तर पूछ रहे हैं क्या आएगा, इसका उत्तर सीधा एक आएगा।
पचास की पावर भी अगर जीरो पूछे इसका उत्तर सदैव एक आएगा। ठीक है, तो मतलब अगर किसी भी नंबर की पावर जीरो है तो एक ही उत्तर आएगा। देखो ये सीधा सीधा प्रश्न पूछा जा चुका है। ठीक है, सीधा सीधा प्रश्न पूछा जा चुका है कि अगर किसी संख्या की पावर जीरो है तो उसका उत्तर कितना आएगा, उसका उत्तर एक आएगा। आगे देखते हैं, में इस्तेमाल होने वाले कुछ करणी के नियमों को समझ लेते हैं। अभी ये जो पढ़े मैंने वो घातांक के नियम थे, अब करणी के नियम समझ लेते हैं। मान लीजिए कोई जो नंबर है वो है ए और इसके जो रूट के बाहर लगा हुआ है एन, तो यहाँ पर ऐसी कंडीशन में हम इसको क्या लिख सकते हैं, अभी मैंने आपको समझाया था कि इसको लिख सकते हैं एक बटे एन, ये लिख सकते हैं। ठीक है, अब जब इसी की पावर, जैसे ये लिखा हुआ है, अब इसी की पावर में हम एन लगा दें, इस पूरे के पावर में हमने एन अगर लगा दिया तो अब हम इसको कैसे सॉल्व करेंगे। सबसे पहले तो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं कि ए की पावर वन बाय एन, अब ब्रैकेट बंद करेंगे उसकी पावर लगा देंगे एन। अच्छा, अभी हमने पढ़ा था कि अगर पावर के ऊपर पावर लग जाए तो क्या हो जाता है, वो आपस में मल्टीप्लाई हो जाते हैं। तो इसकी पावर के ऊपर पावर लगाया है तो मल्टीप्लाई कर दीजिए n into one by N. तो जब n into one by N, N N cut जाएगा, ए की पावर वन बचेगा और इसका उत्तर क्या आएगा, ए ही आएगा। तो ये चीज़ समझ गए कि अगर रूट पे भी वही संख्या है, पावर पे भी वही संख्या है, तो आपका जो आंसर आएगा सीधा सीधा ए आ जाएगा। कभी आपसे अगर इस तरह का क्वेश्चन आए, अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें, मान लीजिए अगर कोई नंबर आता है सत्रह और सत्रह के बाहर लिखा हुआ है दो और इसकी पावर भी लगी हुई है दो, तो अगर रूट के बाहर भी दो लिखा है, पावर भी दो लिखी है, इसका जो उत्तर आएगा वो सत्रह ही आएगा। सीधा सीधा आप इसका उत्तर बता सकते हैं, इसमें बिना कोई देर लगाए आप इसका उत्तर दे सकते हैं। इसके नियम दूसरे की बात करें, मान लीजिए कोई दो नंबर हैं ए और बी और इसके रूट के बाहर लगा हुआ है एन, तो अब इसको कैसे हम लिख सकते हैं, इसको हम अलग अलग भी लिख सकते हैं, n root A n root B, यानी इन दोनों को हम अलग-अलग करके भी लिख सकते हैं। इसी तरह यहाँ पर मान लीजिए मल्टीप्लाई की जगह डिवाइड होता, ए बाय बी होता, तो इसको भी हम ऐसे ही लिख सकते हैं अलग-अलग, एन रूट बी। क्लियर हो गई बात। आगे देखो, इसका जो तीसरा नियम है हो गया। चौथा नियम देख लो, इसका चौथा नियम है, मान लीजिए रूट में कोई और संख्या लिखी है, पावर में कोई और संख्या लिखी है, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा, ऐसी कंडीशन में ये सबसे पहले तो इसको सॉल्व कर लो, ए की पावर वन बाय एन हो जाएगा। पावर एम लगा हुआ है, मैंने बताया था कि जब पावर के ऊपर पावर लगेगी तो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ए की power one by n into m, यही तो हो जाएगा। अब one by n into m का जब मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा ए की power m by n. Clear हो गई बात। जो पावर में संख्या होगी वो ऊपर होगी और जो रूट के बाहर संख्या होगी वो नीचे आ जाएगी। क्लियर हो गई बात। देखो सीधा सीधा ये समझाने का मतलब ये है कि ये आप बीच का जो पार्ट है ये आप स्किप कर सकते हैं, यानी अगर यहाँ से आपको सीधा इसका उत्तर निकालना है तो आप सीधा ये स्टेप लिख सकते हैं, एन रूट ए पावर में एम अगर लिखा है तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, सीधा सीधा हम ए की पावर एम बाय एन लिख सकते हैं। अगर इसका एग्जाम्पल की बात करें, मान लेते हैं हम कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं टू रूट फोर की पावर थ्री, ठीक है। तो अगर हमें इसका उत्तर लिखना है तो हम इसको सीधा सीधा क्या लिख सकते हैं, ये पावर में है तो इसको ऊपर लिख देंगे तीन और ये दो जो रूट में है उसको नीचे रख देंगे, चार की पावर तीन बटे दो इसका उत्तर आ जाएगा। तो सीधा सीधा हम ये लिख सकते हैं। हमें ये समझाने की यही मतलब है कि जो बीच का जो पार्ट है, जो हमने आपको पूरा सोल्यूशन करके दिखाया, ये आप पूरा नहीं करें, आपके दिमाग में ये चीज़ होनी चाहिए और आप सीधा उत्तर इसका लिख सकें। अब इसका जो पांचवा पॉइंट है वो भी समझ लेते हैं। पांचवा नियम, इसका पांचवा नियम ये है कि अगर दो संख्याएं रूट में हो, मान लेते हैं ए कोई संख्या है और ये एम इसका रूट लगा हुआ, अब इसके ऊपर भी रूट लगा हुआ है मान लीजिए एन का, तो ऐसी कंडीशन में ये क्या हो जाएगा, ऐसी कंडीशन सॉल्व करने पे क्या होगा, इन दोनों का मल्टीप्लाई हो जाएगा, क्योंकि पावर के ऊपर जब पावर लग जाती है तो उन दोनों का हो जाता है मल्टीप्लाई। तो ए की power one by m into one by n, तो जब इसको सॉल्व कर लेंगे हम लोग तो ये हो जाएगा ए की power one by m n. Clear हो गई बात। तो ये इस तरह इसके नियम हैं करणी के। अब इस तरह आपने देखा आज के इस वीडियो में करणी और karnigat rashi के जो पॉइंट्स हैं, बेसिक्स हैं और जो इनसे संबंधित घातांक और करणी के नियम हैं वो हमने कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझे। अब अगले वीडियो में हम इनसे संबंधित सभी प्रकार के प्रश्न करेंगे और जो पिछली परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए उनको भी अगले वीडियो में हम लोग सॉल्व करके आपको दिखाएंगे, जिससे आपको इन बेसिक्स के आधार पर प्रश्नों को सॉल्व करने में आसानी मिलेगी और आप आसानी से इन प्रश्नों को खुद भी हल कर पाएंगे। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबाएं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।